प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ WEEKLY TEST इतिहास विषय का JCERT द्वारा WEEKLY TEST लिया जा रहा है और इसका स्लोगन है बेहतर शिक्षा के लिए नियमित मूल्यांकन। मतलब यदि आप अपना मूल्यांकन स्वयं करते जाइएगा तो आप बेहतर शिक्षा पाइएगा, अच्छे अंकों से पास कीजिएगा। इसीलिए निरंतर अपना मूल्यांकन कीजिए। क्लास ट्वेल्थ विषय इतिहास का है, इसमें हम लोग क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं फटाफट। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और इतिहास के बच्चों को यह वीडियो शेयर कर दे ताकि वे भी इससे लाभान्वित हो सके। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, अमुक्त माल्याद के लेखक कौन थे? तो इसके जो लेखक थे वो है कृष्णदेव राय। तो आपका पहला का डी हो जाएगा कृष्णदेव राय। दूसरा क्वेश्चन है, विजयनगर राज की स्थापना किसने की? देवराय एक, हरिहर और बुक्का, कृष्णदेव राय या सदाशिव राय ने? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरिहर और बुक्का ने किया था। ये बहुत हिट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है। अगला क्वेश्चन है, पुर्तगाली यात्री कौन था? यहाँ पर पुर्तगाली यात्री कौन था, इसमें मेरे हिसाब से करेक्ट आंसर ए होगा, एडुआर्डो बारबोसा। ये आपका करेक्ट होना चाहिए, लेकिन यदि आपको इसमें थोड़ा हमको कन्फ्यूजन भी है, लेकिन मेरे हिसाब से ए आंसर होगा। यदि आपको लग रहा है कि नहीं ये आंसर गलत है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चौथा क्वेश्चन है आपका, तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो तालीकोटा का जो युद्ध हुआ था वो 1565 में हुआ था, तो इसका ए ऑप्शन हो जाएगा 1565। पांचवा है, निम्न में से अष्टदिग्गज आठ योग कवि किसके दरबार में था? तो आठ योग कवि किसके दरबार में था? तो हम लोग सभी जानते हैं कृष्णदेव राय के दरबार में था। तो पांचवा का आपका डी हो जाएगा। छठा है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी यात्री घोड़ों का व्यापारी था? तो घोड़ों का व्यापारी जो था वो था निकोलो कॉन्टी। तो यहाँ छठा का आपका सी हो जाएगा। सातवां है, विजयनगर की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना आपकी हुई थी 1336 में हरिहर बुक्का द्वारा। आठवां है, विजयनगर की मातृदेवी कौन थी? तो पंपा देवी को विजयनगर की मातृदेवी माना जाता था। तो यहाँ बी ऑप्शन हो जाएगा, आठवां का बी पंपा देवी। गोपुरम किससे संबंधित है? ये भी बहुत हिट क्वेश्चन है, ज़्यादातर एग्जाम में आता ही रहता है ये। तो ये होता है मंदिर का गुंबद होता है, जो गुंबद होता है उसी को गोपुरम कहा जाता था। तो हम लोग यहाँ मंदिर का प्रवेश द्वार या गुंबद कर सकते हैं, इसलिए डी ऑप्शन हो जाएगा मंदिर।
प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये आपका स्थित है हम्पी में। हम्पी विजयनगर में ही है हम्पी। अब हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को भी देख लेते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर पर कितने राजवंशों ने शासन किया? तो विजयनगर साम्राज्य पर शासन करने वाले प्रमुख राजवंशों का कालानुक्रम क्रम है क्या है? तो संगम, संगम राजवंश है, सुलुव राजवंश है, तुलुव राजवंश है और अराबिंदु राजवंश है। ये सभी ने विजयनगर पर शासन किया था। तो यहाँ से हो जाएगा संगम, सुलुव, तुलुव और अराबिंदु। बारहवां क्वेश्चन है, तालीकोटा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो तालीकोटा की लड़ाई 26 जनवरी 1565 ईस्वी को दक्कन की सल्तनतों और विजयनगर साम्राज्य के बीच लड़ा गया था। विजयनगर साम्राज्य की यह लड़ाई राक्षस तागंडी नामक गांव के नज़दीक लड़ी गई थी। इस युद्ध में विजयनगर साम्राज्य को हार का सामना करना पड़ा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, विरूपाक्ष मंदिर की विशेषताओं का वर्णन करें। तो विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण जो है नौवीं या दसवीं शताब्दी में किया गया था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के बाद उसे बड़ा करवाया गया। मुख्य मंदिर के सामने जो मंडप बना है उसका निर्माण कृष्णदेव राय ने अपने राज्यारोहण के उपलक्ष्य में कराया। पूर्वी गोपुरम मतलब प्रवेश द्वार, देखिए गोपुरम है मंदिर का प्रवेश द्वार जो होता है। यहाँ पर ये क्वेश्चन था आपका, आ, गोपुरम किससे संबंधित है? तो ये मंदिर से संबंधित है, ये मंदिर का प्रवेश द्वार कहलाता है, वही यहाँ पर वर्णन किया हुआ है। तो गोपुरम मतलब प्रवेश द्वार भी उसी ने बनवाया था। यह मंदिर नगर के केंद्र में स्थित है। दूसरा इसका विशेषता है, मंदिर की दीवारों पर शिकार करने, नाच व युद्धों की जीत के जश्न मनाने के सुंदर दृश्य दिखाए गए हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, आयंगर व्यवस्था के बारे में वर्णन करें। तो आयंगर व्यवस्था समस्त राज प्रांतों में विभक्त था, प्रांत मंडल में विभा-, विभाजित था। मंडल जिले मतलब जिसको वलनाडु भी कहते हैं में विभक्त था। वलनाडु नाडु में विभक्त था। नाडु गांव की बड़ी राजनीतिक इकाई थी। आयंगर व्यवस्था के अनुसार प्रत्येक ग्राम को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया था। इस पर बारह व्यक्ति मिलकर शासन करते थे, जिन्हें सामूहिक रूप से आयंगर कहा जाता था। इनके पद अनुवांशिक होते थे। इन्हें वेतन के बदले कर मुक्त भूमि दी जाती थी। अब लघुत्तरीय प्रश्न है आपका, कृष्णदेव राय की उपलब्धियों का वर्णन करें। ये लघु उत्तरीय नहीं है बच्चों, ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, कृष्णदेव राय की उपलब्धि का वर्णन करें। तो कृष्णदेव राय 1509 से पंद्रह ईस्वी तक। कृष्णदेव राय विजयनगर का महानतम शासक था। 1513 ईस्वी में उसने उड़ीसा के शासक गजपति प्रजापा रुद्र को पराजित किया था, उनकी कन्या से विवाह किया। 1520 ईस्वी में उसने सुल्तान आदिल शाह को पराजित कर बीजापुर को जीता। पुर्तगाली गवर्नर अबुर अबुलकर्क को उसने भटकल में दुर्ग निर्माण की अनुमति प्रदान की। उड़ीसा विजय के उपलक्ष्य में विजय भवन का निर्माण कराया। वह एक महान विद्वान तथा कला व विद्या का पोषक था। तेलुगु राजनीति पर उसने अमुद मालदा ग्रंथ लिखा। उसने संस्कृत नाटक जामवती कल्याणम का भी सृजन किया। इसके काल में तेलुगु साहित्य की उन्नति हुई। इसके दरबार में आठ विद्वानों को अष्टदिग्गज कहा जाता था। उसने स्वयं को आंध्र भोज कहा। जन कल्याण हेतु उसने कृषि की उन्नति के लिए अनेक तालाब व नहरों का निर्माण कराया। उसने विवाह कर जैसे अलोकप्रिय करों को समाप्त किया। कृष्णदेव राय ने स्थापत्य कला को भी प्रोत्साहित किया। उसने अपनी माँ नागला देवी के नाम पर नागलापुर नामक नगर की स्थापना की। कहा जाता है कि उसने विट्ठल स्वामी मंदिर, हजार मंदिर एवं पंपा देवी मंदिर का भी निर्माण कराया। कुछ इतिहासकारों के अनुसार विट्ठल मंदिर का निर्माण देवराय द्वितीय ने कराया था। कृष्णदेव राय ने कई महत्वपूर्ण मंदिरों में भव्य गोपुरम को जोड़ा। उसने रायचूर दोआब पर भी आधिपत्य स्थापित किया। पुर्तगाल के विदेशी यात्री एंड्रूवर्ड बारबोसा, देखिए एक नंबर में ये क्वेश्चन था, पुर्तगाल के विदेशी यात्री एंड्रूवर्ड बारबोसा, देखिए यहाँ पर है आपका, देखिए यहाँ पर पुर्तगाली यात्री कौन था, तो इसमें कंफ्यूजन हो रहा था, ये क्लियर हो गया, एंड्रूवर्ड बारबोसा ये पुर्तगाली यात्री था। तो तीसरा का ए आप लोगों ने लगाया होगा, सही है। तो बहुत सारा क्वेश्चन लॉन्ग से भी पकड़ा जाता है, बस ध्यान देने की जरूरत है। तो यहाँ हम लोग देख रहे थे, हम्म, पुर्तगाल के विदेशी यात्री एंडुवर्स बारबोसा एवं डोमिंगोस पेंस कृष्णदेव राय के काल में ही विजयनगर आए। इन दोनों ने ही कृष्ण, राजा कृष्णदेव राय के व्यक्तित्व एवं चरित्र की प्रशंसा की। पेस ने विजयनगर को रोम के समान वैभवशाली व विश्व का सर्वोत्तम नगर बताया है। पुर्तगाली दक्षिण भारत में व्यापारी बनकर आए थे। आरंभ में कृष्णदेव राय ने पुर्तगाली व्यापारियों के प्रति तटस्थ दृष्टिकोण अपनाया। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कर लिया। अरबी एवं फारसी घोड़ों का व्यापार पुर्तगालियों के हाथों में था। पुर्तगालियों की शक्ति निरंतर बढ़ रही थी, अतः राजा कृष्णदेव राय ने पुर्तगालियों के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाया। पुर्तगाली भी व्यापार की सुविधा प्राप्त करने के लिए विजयनगर साम्राज्य से मित्रता चाहते थे।
लास्ट क्वेश्चन है, विजयनगर के किले और सड़कों का वर्णन करें। तो विजयनगर किला, जिसे हम सांस्कृतिक रूप में विजयनगर कोट कह सकते हैं, विजयनगर साम्राज्य के महान राजा कृष्णदेव राय द्वारा निर्मित किला था। इसका निर्माण गोल कोन कला के महान उदाहरण में से एक है। आज भी लोगों को आश्चर्यचकित करता है। विजयनगर में दुर्गों की किलेबंदी अत्यंत महत्वपूर्ण थी। इन किलेबंदियों द्वारा शहर, कृषि क्षेत्र एवं जंगलों को भी घेरा गया था। सबसे बाहरी दीवार विजयनगर के चारों ओर की पहाड़ियों को जोड़कर निर्मित की गई थी। विजयनगर दुर्ग में प्रवेश के लिए सुरक्षित प्रवेश द्वार थे। इस प्रवेश द्वार से शहर तक सड़कें बनाई गई थी। इनमें मेहराब व गुंबदों का प्रयोग किया गया था। इनके निर्माण में इंडो इस्लामिक शैली का प्रयोग किया गया था। विजयनगर में सड़कों का जाल बिछा हुआ था। यह सड़कें प्रवेश द्वार से निकलती थी। सड़कों के दोनों ओर बाजार थे। विजयनगर के सम्राटों ने अपनी राजधानी कृष्णा तुंगभद्रा मतलब रायचूर दोआब के समीप बनाई थी, जिससे वे अपनी राजधानी को अपने अधिकार क्षेत्र के समीप ही रख सके। ये परंपरा महाजनपद काल से चली आ रही थी। तो बच्चों, ये थे आपके 16 क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों। आशा करते हैं आपका एग्जाम अच्छा गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक ले आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।